Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. Guys, आज की ये वीडियो B.Ed Special video है। आज की इस वीडियो में मैं B.Ed 1st year और 2nd year से रिलेटेड जितने भी अभी क्वेश्चन चल रहे हैं उन सभी का आंसर करूंगी। तो इस वीडियो को फुल और लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत हेल्पफुल है। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर ले जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। तो चलिए गाइस फिर आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस यहाँ पर मैं वो सारे ही क्वेश्चन लिखकर लेकर आई हूँ जो अभी के टाइम पर B.Ed 1st year और 2nd year के स्टूडेंट को परेशान कर रहे हैं, ठीक है। तो उन सारे क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर मैं आप लोगों को देने वाली हूँ। आप लोग वीडियो को फुल और लास्ट तक जरूर देखिएगा और पूरा देखने के बाद अगर आप लोगों का कोई अलग क्वेश्चन है तो उसको आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो चलिए पहले B.Ed 1st year से स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहला आप लोगों का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो यही है कि फर्स्ट ईयर को प्रमोशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। गाइज ये मैं हंड्रेड टाइम्स बता चुकी होंगी कि B.Ed 1st year को प्रमोशन बिल्कुल मिलेगा। अब अगर आप बोलोगे कि ऑफिशियल नोटिस अभी तक नहीं आया है तो गाइज मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं कि ऑफिशियल नोटिस आए या ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता है, B.Ed 1st year को यहां पर ccsu university में प्रमोशन मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एग्जामिनेशन फॉर्म कब आएंगे। तो गाइज ये भी मैं आप लोगों को पहले बता चुकी हूँ कि अभी तक लखनऊ यूनिवर्सिटी की तरफ से B.Ed 1st year के स्टूडेंट का डाटा ccsu university तक नहीं पहुंचा है। तो जैसे ही ये डाटा लखनऊ यूनिवर्सिटी ccsu university तक पहुंचा देगी वैसे ही फिर आप लोगों के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कराकर आप लोगों को प्रमोशन देने की प्रक्रिया स्टार्ट कर दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एग्जाम फीस कितनी लगती है B.Ed 1st year में। तो B.Ed 1st year में कुछ 6000 के आसपास आप लोगों की फीस लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि B.Ed 1st year में प्रमोशन मिलने के बाद B.Ed 1st year की मार्किंग आप लोगों को किस बेसिस पे की जाएगी। तो गाइज यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि B.Ed 2nd year में जब आप एग्जाम दोगे तो जो आपके वहां पर नंबर आएंगे उसी के बेसिस पर आप लोगों के B.Ed 1st year की मार्किंग की जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि आप लोग ये मत सोचिएगा कि अब हम फाइल और असाइनमेंट नहीं बनाएंगे। फाइल और असाइनमेंट बनाना बहुत जरूरी है, उनके अलग नंबर होते हैं और थ्योरी और पेपर के अलग नंबर होते हैं। जो थ्योरी और पेपर के नंबर होते हैं वो B.Ed 2nd year की नंबर के आधार पर मार्किंग की जाएगी, लेकिन फाइल और असाइनमेंट के जो आपके पहले से सेट नंबर है वो फाइल और असाइनमेंट के आधार पर ही आप लोगों को मिलेंगे। तो ये आप जरूर बना लीजिएगा और ये आप लोगों से कभी भी सबमिट कराए जा सकते हैं, ठीक है। B.Ed 1st year में नंबर किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं फाइल असाइनमेंट में, थ्योरी में, पेपर में, वो सब पर मैंने एक क्लियर डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उस वीडियो को जरूर देख लेना, आप लोगों की सारी ही कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन और है आप लोगों का कि जो बच्चे इस साल B.Ed 1st year से प्रमोट होकर 2nd year में जाएंगे क्या वो लोग टैट के एग्जाम को फिल कर सकते हैं? जी आप बिल्कुल टैट के एग्जाम को फिल कर सकते हो। टैट के एग्जाम को फिल करने के लिए आप लोगों का सिर्फ B.Ed 2nd year में अपेयरिंग होना जरूरी है, B.Ed फाइनल ईयर में अपेयरिंग होना जरूरी है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप लोग एग्जाम देकर आए हो या प्रमोट होकर आए हो। तो गाइस फर्स्ट ईयर से रिलेटेड मुझे लगता है यही सारे आप लोगों के क्वेश्चन है। अब हम बात कर लेते हैं B.Ed 2nd year के बारे में। तो B.Ed 2nd year में पहला क्वेश्चन है कि B.Ed 2nd year के एग्जाम कब से स्टार्ट होंगे। तो B.Ed 2nd year के एग्जाम एक सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं।
आप लोगों की डेट शीट भी आ गई है, अभी भी काफी सारे स्टूडेंट को नहीं पता है। आप लोग ये डेट शीट CCS university के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि B.Ed 2nd year के एग्जाम ऑब्जेक्टिव होंगे या सब्जेक्टिव होंगे? गाइस b.ed 2nd year के एग्जाम सब्जेक्टिव होंगे और अभी तक जैसे होते आए हैं, यानी कि लास्ट ईयर जैसे हुए थे वैसे ही होंगे। अभी अभी वो जो Question Paper हाफ करने वाला जो कॉन्सेप्ट है, जो न्यू पैटर्न चल रहा है, वो आप लोगों के लिए नहीं है, वो अदर कोर्सेज के लिए है। B.Ed 2nd year के लिए एग्जाम पैटर्न बिल्कुल वही रहेगा जो लास्ट ईयर आया था, 2 घंटे वाला। B.Ed 2nd year के एग्जाम पैटर्न पर मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आप उसको जरूर देखिएगा, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, B.Ed में प्रैक्टिकल एग्जाम के बाद होता है या पहले होता है? गाइस फर्स्ट ईयर हो या सेकंड ईयर हो, प्रैक्टिकल ऑलवेज एग्जाम के बाद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, B.Ed प्रैक्टिकल ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा? तो गाइस B.Ed का जो प्रैक्टिकल है वो ऑफलाइन होगा, आप लोग ऑफलाइन के हिसाब से अपनी तैयारी कीजिए। वो जो ऑनलाइन प्रैक्टिकल होने की बात है वो अदर कोर्सेज के लिए है, आप लोगों के लिए नहीं है। आप लोगों का प्रैक्टिकल ऑफलाइन ही होगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और है आप लोगों का कि जो बच्चे अभी B.Ed फाइनल ईयर में है, क्या वो टेट के एग्जाम को दे सकते हैं? आप लोग बिल्कुल टेट के एग्जाम को दे सकते हो। टेट के एग्जाम के लिए B.Ed फाइनल ईयर में अपेयरिंग होना जरूरी है और आप लोग B.Ed फाइनल ईयर में हो, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि B.Ed के एग्जाम की तैयारी कैसे करें, B.Ed के एग्जाम में Time Management कैसे करें, B.Ed के एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, कितने क्वेश्चन आते हैं और B.Ed में कितने पेजेस का कौन सा आंसर लिखे, इन सब पर मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाई हुई है। सारी वीडियो का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग उन वीडियो को जरूर देखिएगा। साथ ही मैंने हर सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर भी वीडियो बनाई हुई है, तो उनको भी जरूर देखिएगा, आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, आपके एग्जाम की प्रिपरेशन में काफी हेल्प मिलेगी। तो गाइज यहाँ पर मैंने B.Ed 2nd year और फर्स्ट ईयर से रिलेटेड जितने भी अभी क्वेश्चन चल रहे हैं सबका आंसर कर दिया है। अगर इनसे अलग आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी आज की वीडियो अब हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तो तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।